दोस्तों, वीडियो देखने से पहले अभी हमारे चैनल Funta kids को सब्सक्राइब कर दो और साथ में बेल आइकन भी दबा देना। दोस्तों, ये Ice Scream 4 का सीजन 2 है। अगर सीजन 1 नहीं देखी तो पहले जाके वो देख लो, वरना तुम्हें सीजन 2 की समझ में नहीं आएगी।
दोस्तों, आज मैं आप लोगों को Motu Patlu से मिलवाने वाला हूँ। हाँ, ये वही बहादुर हैं जिसने evil nun और rod को हरा के हमारी जान बचाई। इसलिए हमारे Motu Patlu के लिए बहुत सारी तालियां हो जाएं।
पतलू देखो, सब लोग हमारे लिए तालियां बजा रहे हैं, कितना मजा आ रहा है ना।
हाँ मोटू, हमने काम ही ऐसा किया है यार, evil nun और rod को हरा डाला जिसको कोई भी हरा नहीं सकता था।
हाँ पतलू मेरे दोस्त, ये सब कभी भी नहीं हो पाता अगर ग्रैनी और ग्रैंडपा और बाबा जी हमारे साथ ना होते तो।
हाँ मोटू, तुम ठीक कह रहे हो, अभी तो ग्रैनी और ग्रैंडपा से हमारी दोस्ती भी हो गई है।
पतलू मेरे दोस्त, ग्रैनी को ना फोन करो ना, मुझे बहुत याद आ रही है उसकी।
मोटू तुम खुद कर लो बात, मैं फिर कभी कर लूंगा।
ठीक है पतलू मेरे दोस्त, मैं ग्रैनी को फोन कर लेता हूँ।
<laughs> हेलो मोटू।
ग्रैनी, मैं मोटू बात कर रहा हूँ।
अरे मोटू कैसे हो? तुम मुझे मिस तो नहीं कर रहे थे क्या?
हाँ, मैं आपको बहुत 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 ज्यादा वाला मिस कर रहा हूँ।
मैं भी बहुत अच्छी हूँ मोटू। और सुनाओ, आजकल ज्यादा कुछ तो नहीं खा रहे? और मैंने तो सुना है तुम मोटू भी हो गए हो। <laughs>
<laughs> ग्रैनी, अब तो मैं कुछ नहीं खाता, अब तो पता है मैं पतला भी हो रहा हूँ।
ग्रैनी, मोटू झूठ बोल रहा है, वो ज्यादा मोटू है और पहले से ज्यादा खाता है।
ग्रैनी हंसो मत, मैं जा रहा हूँ, तुम सब लोग मुझ पे हंस रहे हो।
माँ, माँ, मेरी माँ, मेरी माँ, मेरी माँ को मार दिया, मार दिया मेरे सामने मेरी माँ को।
बेटा तुम उठ गए हो, पिछले 2 हफ्तों से तुम बेहोश हो, अच्छा है तुम उठ गए हो।
आप कौन हो? क्यों मेरी जान बचाई? मेरी माँ मर चुकी है, अब मैं जी के क्या करूँगा?
क्या हुआ तुम्हारी माँ को?
मैं मरना चाहता हूँ, मुझे मार दो, मैं जीना नहीं चाहता। Motu Patlu ने मेरी माँ को मार दिया, मैं अकेला बच गया हूँ, अब मैं क्या करूँगा?
अच्छा, वो तुम्हारी माँ थी? तुम्हें पता है बेटा, जब मैं जंगल से जा रही थी ना तो मैंने बम की आवाज सुनी और मैंने, ये कैसी आवाज है, चलो देखती हूँ। बेटा फिर जब मुझे पता चला कि तुम तो जिंदा हो, मैं फौरन से तुम्हें अपने घर ले आई और पिछले 2 हफ्तों से तुम बेहोश यही पड़े हुए हो।
मैं अकेला बच गया हूँ, अब मैं क्या करूँगा?
<laughs> मैं एक चुड़ैल हूँ जो जंगल में घूमती रहती है। तुम्हें देखा तो लगा कि जैसे तुम मेरे अपने बेटे जैसे हो, तो इसलिए मैंने तुम्हारी मदद की। तुम बदला लो Motu Patlu से। <laughs>
पर कैसे?
देखो बेटा, रोने से कोई फायदा नहीं। अगर तुम सच में Motu Patlu से बदला लेना चाहते हो तो इस बार तुम्हें प्लानिंग के साथ चलना होगा और उसके बगैर काम नहीं चलेगा।
प्लानिंग? वो तो मुझे नहीं आती, मैं कहाँ से प्लानिंग करूँगा?
चलो मैं तुम्हें प्लानिंग बता दूंगी, हम दोनों मिलके Motu Patlu से बदला लेंगे।
ठीक है, मैं वैसा ही करूँगा।
<laughs>
पतलू तुम मोटा, मैं कोई मोटा नहीं हूँ।
अच्छा अच्छा, गुस्सा ना हो, मैं ज्यादा मोटा हूँ बस। <laughs>
नहीं पतलू, तुम जाओ, मुझे तुमसे बात नहीं करनी।
मोटू दरवाजा खोलो यार, तुम नहीं हो मोटू, वो तुम्हें प्यार से बोला था यार।
मुझसे कोई प्यार नहीं करता, हमेशा सब मुझे मोटू कहते हो। क्या मैं सच में मोटू हूँ?
अरे मोटू, तुम्हारा नाम मोटू है तभी तुम्हें सब मोटू कहते हैं और हम सब तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करते हैं।
तुम झूठ कहते हो पतलू, तुम मेरे कोई दोस्त नहीं हो। तुम्हें अगर मुझसे प्यार होता ना, तुम कभी भी मुझे तंग ना करते।
अच्छा अच्छा बाबा, नाराज मत हो, एक काम करो, तुम अभी जाओ सो जाओ और सुबह सुबह हम पक्का घूमने चलेंगे।
सच्ची पतलू मेरे दोस्त?
हाँ मोटू पक्का, अब खुश हो जाओ।
वाह, बहुत मजा आएगा।
मोटू फोन बज रहा है।
हाँ पतलू, बज रहा है, तुम उठा लो।
अरे पागल, मैं तुमसे इसलिए कह रहा हूँ कि तुम उठा लो।
पतलू जो पागल कहता है वो खुद होता है, तुम उठा लो।
हद है यार, कभी नहीं सुधरना ये मोटू, मैं ही उठा लेता हूँ।
Patlu बहुत बैड न्यूज़ है, मुझे समझ नहीं आ रहा मैं तुम्हें कैसे बताऊं।
क्या हुआ बताओ भी।
पतलू आज हम जंगल में गए थे जहां पे तुमने और मोटू ने मिलके evil nun और rod को हराया था और बाद में तुमने उन दोनों को मार डाला। लेकिन वहां पे जब हम गए तो वहां पे सिर्फ एक डेड बॉडी मिली जो कि evil nun की थी। तो rod की डेड बॉडी कहाँ है? हमें वो कहीं पे नहीं मिली। मुझे शक है कि rod जिंदा है, उसे कुछ नहीं हुआ, वरना वहां पे डेड बॉडी जरूर होती।
अरे <laughs> सर आप वैसे ही परेशान हो रहे हो, हमने अपनी आंखों से देखा था वो जल रहे थे और वो मर भी गए थे और डेड बॉडी जंगल में कोई जानवर खा गया होगा। आप वैसे ही परेशान हो रहे हो।
चलो ठीक है, जैसा तुम कहो, लेकिन कोई मसला हो या कोई प्रॉब्लम हो तो जरूर बताना हमें।
कहीं सच में rod वापस तो नहीं आ गया? अरे नहीं नहीं नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है, हमने तो उसे अपने हाथों से मारा था।
पतलू मेरे दोस्त अब उठ जाओ। पतलू उठो अब, वरना मैंने पानी फेंक देना है।
क्या है मोटू, क्यों सुबह सुबह उठा दिया, पागल हो क्या?
तुमने कहा था ना हम घूमने चलेंगे, अब चलो घूमने।
मोटू तुम पागल हो क्या? वो तो मैंने मजाक में बोला था क्योंकि तुम रो रहे थे, मुझे तुम्हें चुप कराना था।
मुझे कुछ नहीं सुनना, तुमने प्रॉमिस किया था ना हम घूमने चलेंगे, तो चलो ना अब घूमने।
अरे यार कहाँ फंस गया मैं। चलो तुम जाओ, तैयार हो जाओ, मैं आता हूँ।
rod बेटा अब बताओ कैसे हो तुम?
मैं अब भी बहुत कमजोर फील कर रहा, मुझसे उठा ही नहीं जा रहा।
तुम पूरी तरह जल गए थे, ये तो शुक्र करो मैं आ गई थी, वरना तुम पूरी तरह जल जाते और मर जाते।
हाँ, आप बिल्कुल मेरी माँ evil nun जैसी हो। आज वो भी होती ना, वो भी मेरा ऐसे ही ख्याल रखती।
अच्छा ये पी लो, मैंने ना इसे काले जादू से बनाया है, इससे तुम्हारी सारी शक्तियां वापस आ जाएंगी और तुम ठीक हो जाओगे।
अरे मैं ठीक हो गया, वाह, अब मैं भी स्ट्रॉन्ग फील कर रहा।
<laughs> मैं जानती थी तुम जल्दी ठीक हो जाओगे।
मोटू कहाँ हो? अब तुम देर क्यों कर रहे हो? जल्दी बाहर आओ।
आया पतलू, बस 2 मिनट।
लड़कियों की तरह मेकअप कर रहे हो क्या, जो तुम्हें 2 मिनट और चाहिए? पता नहीं कहाँ फंस गया मैं। मोटू से मुझे मजाक में भी कभी प्रॉमिस नहीं करनी चाहिए थी।
देखो पतलू, मैं आ गया।
चलो अब बैठो कार पे, बैठो कार पे।
ये दोस्ती तेरे दम से है, तू जिंदगी हमसे है।
मोटू जब गाना गाना आता नहीं तो गाते क्यों हो? चुप रहो ना।
ये दोस्ती तेरे दम से है, तू जिंदगी से कम तो नहीं।
ओ भाई कहाँ फंस गया मैं, कहाँ मैं फंस गया? मारो मुझे, मारो मारो मुझे। चलो rod बेटा, मेरे साथ बाहर चलो, मैं तुम्हें एक सरप्राइज देती हूँ।
सरप्राइज? वो कैसा सरप्राइज?
अरे बाहर तो चलो, मैं तुम्हें दिखाती हूँ। <laughs>
अरे ये तो मेरे पापा की वैन है, ये यहाँ पे कैसे आई?
बेटा मुझे तुम्हें खुश करना था ताकि तुम अपनी माँ की मौत का बदला ले सको, और मैंने तुम्हारे पापा जैसी एक वैन बना डाली। अब तुम भी अपने पापा की तरह वैन चला के लोगों को बेवकूफ बना सकते हो और लोगों को लूट भी सकते हो। <laughs>
क्या ये वैन चला के मैं देखूं एक बार?
हाँ तुम एक काम करो, चला के देखो और फिर वापस भी आ जाना।
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
बेटा आइसक्रीम चाहिए ना तो मेरे पास आओ, मैं तुम्हें फ्री में आइसक्रीम दूंगा।
सुनो ना,
कहो ना।
मेरी बर्थडे आने वाली है, तुम मुझे क्या गिफ्ट करोगे?
तुम कब तक अपनी बर्थडे मनाओगी? तुम तो अब 500 साल की हो गई हो, अब तो बर्थडे मनाना बंद करो।
इसका मतलब है तुम मुझे कोई गिफ्ट नहीं दोगे?
अरे नहीं नहीं मेरी चमक चलो, मैं तुम्हें गिफ्ट जरूर दूंगा।
तो बताओ ना क्या गिफ्ट दोगे?
वो तो सरप्राइज है ना।
बस कल मेरी बर्थडे है और मुझे गिफ्ट चाहिए और मुझे कुछ भी नहीं सुनना, समझे तुम? अच्छा तो तुम्हें आइसक्रीम चाहिए, ये लो ice cream.
Is anybody looking? Hmm? Is anybody watching?
<laughs> अरे वाह, मेरी पावर तो पहले से ज्यादा स्ट्रांग हो गई है। अब तक rod बेटा नहीं आया, ये तो सिर्फ चक्कर लगाने गया था ना।
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump club.
कहीं वो मुझे छोड़ के तो नहीं चला गया?
चलो मोटू, हम सी व्यू पहुंच गए। अब यहाँ पे हम बहुत सारे मजे करेंगे, ठीक है?
अरे वाह पतलू, ये समंदर देखो कितना प्यारा है ना।
Chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
अरे बेटा आगे तुम इतनी देर कर दी, मुझे तो लगा था तुम मुझे भूल गए और चले गए मुझे छोड़ के। नहीं, कभी नहीं, अब तो मैं तुम्हें कभी छोड़ के नहीं जाऊंगा, क्योंकि अब तुम ही मेरी माँ हो। अच्छा बताओ वैन कैसा लगा, तुम खुश तो हो ना? <laughs> हाँ मैं बहुत ही ज्यादा खुश हूँ। पता है क्या, मैंने ना अभी एक बच्चे को ना आइसक्रीम से जमा भी दिया। <laughs> आई से जमा दिया? मैं समझी नहीं, तुम्हारे पास कौन सी पावर है? माँ मेरे पास ना एक पावर है जिससे मैं किसी को भी बर्फ में जमा सकता हूँ। Motu Patlu की वजह से वो पावर चली गई थी, लेकिन अब आपकी वजह से वो पावर वापस आ गई। <laughs> कौन सी पावर है वो मुझे दिखाओ ना।
अरे वाह बेटा, मुझे नहीं पता था तुम इतने पावरफुल हो। अब मैं और तुम दोनों मिलके ना Motu Patlu से जरूर बदला लेंगे।
हाँ, अब मैं किसी को नहीं छोड़ना, सबको एक एक को चुन चुन के मारना है।
चलो बेटा, मुझे ये बताओ कौन कौन से तुम्हारे दुश्मन हैं, उन सब के नाम बताओ, हम सबसे बदला लेंगे।
ग्रैनी, ग्रैंडपा और वो बाबा जिसने Motu Patlu को पावर दी थी, और वो इंस्पेक्टर जिसने Motu Patlu को रास्ता बताया था, और सबसे बड़े दुश्मन जिन लोगों ने मेरी माँ को मार डाला वो थे Motu Patlu.
<laughs> मुझे सब नाम याद हो गए, अब सबसे मैं बदला लूंगी और तुम्हारे साथ बदला लूंगी और किसी को नहीं छोड़ेंगे। <laughs>
ये है rod की फैक्ट्री, जहां rod अपनी आइसक्रीम बनाता है और सारे बच्चों को मोटा कर देता है। और ये है rod, जो पहले से भी ज्यादा पावरफुल हो चुका है।
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
मम्मा आप कहाँ हो? जल्दी से आ जाओ मम्मा। rod के बुलाते ही उसकी मम्मा चुड़ैल वहां आ जाती है।
क्या हुआ rod बेटा?
मम्मा, आखिरकार आज वो दिन आ गया है जिसका मुझे सालों से इंतजार था।
कौन सा दिन rod बेटा? तुम किस दिन की बात कर रहे हो?
मम्मा, आज से ठीक एक साल पहले आज ही के दिन Motu Patlu ने मुझे बहुत मारा था और आपने मेरी जान बचाई थी। क्या आप भूल गई हैं?
अरे हाँ बेटा, तुमने ठीक कहा, मैं उस दिन को भला कैसे भूल सकती हूँ।
मम्मा, मुझे न जाने इस दिन का कब से बेसब्री से इंतजार था। आखिरकार अब मैं अपने दुश्मनों से बदला ले पाऊंगा। चलो मम्मा, अब मैं जा रहा हूँ अपने दुश्मनों को खत्म करने।
लेकिन बेटा, तुम्हारे तो बहुत सारे दुश्मन हैं, आज तुम किसको मारने वाले हो?
मम्मा, मैं सबसे पहले उस बाबा को मारूंगा जिसने Motu Patlu की मदद की थी मुझे मारने में, और उसकी पावर्स की वजह से ही Motu Patlu मुझे मार पाए थे। उस बाबा को तो मैंने नहीं छोड़ना।
ठीक है rod बेटा, तुम जाओ, लेकिन अपना ध्यान रखना, वो बाबा बहुत शक्तिशाली है।
मम्मा आप डरो मत, अब मेरी पावर बहुत बढ़ चुकी है। अब मैं पहले से ज्यादा पावरफुल हो चुका हूँ। अब वो बाबा तो क्या, मुझे कोई नहीं मार सकता।
चलो मम्मा, मैं अब जा रहा हूँ। ये कहते ही rod लिफ्ट के जरिए नीचे चला जाता है।
I'm going to kill some kids.
नीचे पहुंचते ही rod गैराज में जाके अपनी वैन निकालता है और बाबा को ढूंढने के लिए जंगल की तरफ निकल जाता है।
Ice cream fun. <laughs>
यहाँ Motu Patlu टीवी देख रहे होते हैं। थोड़ी देर बाद पतलू को ग्रैनी की कॉल आती है।
पतलू, मैंने सुना है rod वापस आ गया है और वो हम सबसे बदला लेने वाला है। तुम प्लीज अपना और मोटू का ध्यान रखना।
क्या क्या कहा ग्रैनी? मोटू यार प्लीज टीवी को एक मिनट के लिए बंद करो।
अच्छा ठीक है पतलू मेरे दोस्त, अभी बंद करता हूँ।
ये कहते ही मोटू टीवी को बंद कर देता है।
हाँ ग्रैनी, अब कहो क्या कह रही थी?
पतलू, मैं ये कह रही थी कि मैंने सुना है rod वापस आ गया है और वो हम सबसे बदला लेने वाला है। तुम प्लीज अपना और मोटू का ध्यान रखना।
क्या क्या बात कर रही हो ग्रैनी? लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? Rod तो मर गया था ना, फिर वो वापस कैसे आ सकता है?
पतलू, वो सब मैं नहीं जानती, लेकिन इतना पक्का है कि rod वापस आ गया है और वो हम सबसे बदला लेने जरूर आएगा, इसलिए तुम अपना और मोटू का ध्यान रखना। और हाँ, मोटू बहुत ही भोला है, उसे प्लीज घर से बाहर मत जाने देना।
अच्छा ठीक है ग्रैनी, तुम भी अपना ध्यान रखना।
पतलू मेरे दोस्त, rod वापस आ गया है क्या?
हाँ मोटू, ग्रैनी ने कॉल करके बताया कि rod फिर से आ गया है और वो हम सबसे बदला लेने वाला है।
पतलू मेरे दोस्त, अब क्या होगा? मुझे तो बहुत डर लग रहा है। rod तो बहुत पावरफुल है, हम उससे कैसे लड़ेंगे?
मोटू तुम फिक्र ना करो, हम कोई ना कोई रास्ता निकाल लेंगे। चलो अब सोने चलते हैं, काफी रात हो गई है।
ये कहते ही Motu Patlu सोने चले जाते हैं। इधर rod जंगल में पहुंच जाता है। आज तो मैं उस बाबा को नहीं छोड़ूंगा, वो जरूर काली पहाड़ी के पास होगा। चलो काली पहाड़ी की तरफ चलते हैं। ये कहते ही rod बाबा को ढूंढने के लिए काली पहाड़ी की तरफ चला जाता है।
काफी चलने के बाद आखिरकार rod काली पहाड़ी में पहुंच जाता है। कहाँ छुप के बैठे हो बाबा, जल्दी से सामने आओ, आज तो मैंने तुम्हें नहीं छोड़ना। यह सुनते ही बाबा आ जाते हैं। rod, तुम यहाँ? लेकिन तुम तो मर गए थे ना? हाँ, मैं मर गया था, लेकिन मैं फिर से आ गया हूँ और आज मैं तुम्हें मार के रहूंगा। तुमने Motu Patlu की मदद की थी ना मुझे मारने में, आज तुम्हारी खैर नहीं, ये लो। ये कहते ही rod बाबा पे हमला करके उन्हें बर्फ से जमा देते हैं। बाबा को तो मैंने टपका दिया, अब ग्रैनी और ग्रैंडपा की बारी। अब तो मैं अपने किसी भी दुश्मन को नहीं छोड़ूंगा। चलो चल के ग्रैनी एंड ग्रैंडपा को टपकाते हैं। ये कहते ही rod ग्रैनी एंड ग्रैंडपा के घर की तरफ निकल जाता है। ग्रैनी एंड ग्रैंडपा, कहाँ छुप के बैठे हो, सामने आओ। देखो मैं आ गया हूँ, अब तुम दोनों को मुझसे कोई नहीं बचा सकता। कहाँ छुप के बैठे हो? लगता है तुम ऐसे नहीं मानोगे। तुम चाहते हो कि rod तुम्हें ढूंढ के फिर मारे, तो यही सही, अभी मैं तुम्हें ढूंढता हूँ। ये कहते ही rod ऊपर चला जाता है। अरे ये क्या, rod को तो ग्रैनी एंड ग्रैंडपा मिल गए हैं। ग्रैनी एंड ग्रैंडपा तो तुम यहाँ छुपे हुए हो, अब तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता।
नहीं rod, प्लीज हमें छोड़ दो, हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है?
ग्रैनी एंड ग्रैंडपा, शायद तुम भूल गए हो, लेकिन rod नहीं भूला है। याद करो, आज से एक साल पहले तुमने Motu Patlu की मदद की थी मुझे मारने में। तुम दोनों ने Motu Patlu की मदद करके अच्छा नहीं किया, अब मैंने तुम्हें नहीं छोड़ना, ये लो। ये कहते ही rod ग्रैनी एंड ग्रैंडपा पे हमला करके उन्हें जमा देता है।
ग्रैनी और ग्रैंडपा को तो मैंने टपका दिया, अब Motu Patlu की बारी। ये कहते ही rod Motu Patlu को ढूंढने के लिए निकल जाता है। तो ये है Motu Patlu का घर। Motu Patlu, आज तुमको मुझसे कोई नहीं बचा सकता। लेकिन मैं ऐसे Motu Patlu के घर के अंदर नहीं जा सकता। अगर मैं ऐसे गया तो उन्हें पता लग जाएगा कि मैं घर के अंदर आ गया हूँ। मुझे कोई और तरीका ढूंढना होगा। सोचो rod, सोचो सोचो कि अब घर के अंदर कैसे जाया जाए। हाँ याद आया, मेरी मम्मा चुड़ैल, उन्हीं से पूछता हूँ, शायद वो मेरी मदद कर दें। मम्मा, मम्मा चुड़ैल, मम्मा आप कहाँ हो? जल्दी से यहाँ आ जाओ, मुझे आपकी जरूरत है, मुझे आपकी मदद चाहिए।
क्या हुआ rod बेटा?
मम्मा ये देखो, ये है Motu Patlu का घर।
अरे वाह rod बेटा, तुमने Motu Patlu के घर को ढूंढ लिया।
हाँ मम्मा, मैंने Motu Patlu के घर को ढूंढ लिया, लेकिन मैं इस तरह इस घर के अंदर नहीं जा सकता। मुझे किसी भी तरह उन दोनों को घर से बाहर लाना होगा। मम्मा अब आप ही बताओ मैं किस तरह उन्हें घर से बाहर लाऊं?
अच्छा तो ये बात है बेटा rod, मुझे जरा ये बताओ, क्या Motu Patlu का कोई दोस्त था?
Motu Patlu का दोस्त? मम्मा अभी तो याद नहीं आ रहा।
बेटा rod, याद करने की कोशिश करो, ये हमारे लिए बहुत जरूरी है। अगर Motu Patlu का कोई दोस्त है तो मैं तुम्हें उस जैसा बना दूंगी, फिर तुम आराम से Motu Patlu के घर के अंदर जा सकते हो।
याद करो rod, याद करो, कोई तो दोस्त था Motu Patlu का, याद क्यों नहीं आ रहा? हाँ मम्मा याद आया, Motu Patlu का एक दोस्त है, उसका नाम है सनी।
अरे वाह बेटा, अच्छा वो तुम्हें याद आ गया। अब चलो मैं तुम्हें अभी अपनी शक्तियों से सनी बना देती हूँ।
अरे वाह मम्मा, मैं तो सच में सनी बन गया हूँ।
हाँ बेटा, अब तुम्हें कोई नहीं पहचान पाएगा। अब जाओ और अपने दुश्मनों को खत्म कर दो।
ठीक है मम्मा, मैं अभी जाता हूँ। पतलू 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 जल्दी से उठो।
Patlu जल्दी से उठो, मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए।
अरे सनी, तुम यहाँ, वो भी इतनी रात को, क्या हुआ है?
पतलू वो रोड, वो रोड।
अरे क्या हुआ सनी, आराम से बताओ, और क्या किया rod ने?
पतलू वो rod ने मेरे घर पे आग लगा के मेरे पूरे घर को जला दिया है। मैं किसी तरह वहां से बच आया हूँ, वो अभी भी मेरे घर के पास है। चलो जल्दी से, मुझे बहुत डर लग रहा है, प्लीज जल्दी से मेरे साथ चलो।
हाँ सनी ठीक है, तुम डरो मत, तुम बाहर गाड़ी के पास चलो, मैं अभी मोटू को लेके आता हूँ।
हाँ पतलू मेरे दोस्त ठीक है।
मोटू उठो, मोटू उठो, जल्दी से उठो मोटू।
क्या हुआ पतलू मेरे दोस्त?
मोटू जल्दी मेरे साथ चलो, rod ने सनी के घर पे हमला कर दिया है, चलो जल्दी, हमें चल के उसकी मदद करनी है।
क्या कहा पतलू मेरे दोस्त, rod ने सन्नी के घर पे हमला कर दिया है?
अरे हाँ यार मोटू, अब चलो जल्दी से, इससे पहले कि देर हो जाए।
हाँ पतलू मेरे दोस्त चलो।
पतलू मेरे दोस्त जरा कार तो रोकना।
अरे क्या हुआ सनी?
पतलू मुझे सूसू करना है।
अरे यार सनी, तुम्हें भी अभी सूसू आना था। अच्छा रोकता हूँ।
Motu Patlu तुम यहीं रुको, मैं अभी आया।
पतलू मेरे दोस्त, हम rod से कैसे लड़ेंगे, वो तो बहुत ही शक्तिशाली है।
मोटू तुम डरो मत, हम कोई ना कोई रास्ता निकाल लेंगे। हमने पहले भी बहुत बार rod को मजा चखाया है, इस बार भी हम उसे जरूर मारेंगे। अरे ये देखो मोटू, सनी भी आ गया है। चलो सनी जल्दी से कार में बैठो, हमें जल्दी से चलना चाहिए, इससे पहले कि कुछ बुरा हो जाए।
आहाहाहा, Motu Patlu आखिरकार तुम मेरी जाल में फंस गए। आखिरकार मैं तुम्हें घर से दूर इस जंगल के बीचों बीच ले आया हूँ। अब तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता।
अरे सनी क्या हो गया है तुम्हें, ये कैसी बातें कर रहे हो?
पतलू मेरे दोस्त, मुझे बहुत डर लग रहा है।
Motu Patlu, मैं सनी नहीं हूँ, मैं rod हूँ।
अरे ये तो rod है। पतलू मेरे दोस्त, अब हमारा क्या होगा?
Rod, तुम यहाँ? अगर तुम rod हो तो सनी कहाँ है? क्या किया है तुमने उसके साथ?
तुम्हारा दोस्त सनी और वो जादूगर बाबा और ग्रैनी एंड ग्रैंडपा, मैंने सबको अपने पावर से जमा दिया है। अब वो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। मेरे सारे दुश्मनों को मैंने मार दिया है, अब बस तुम दोनों बचे हो और आज तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता।
Rod, लगता है तुम पिछली बार वाली मार भूल गए हो। याद है हमने तुम्हारा क्या हाल किया था?
हाँ याद है, मुझे सब याद है, मैं कुछ नहीं भूला हूँ। और पिछली बार तो उस बाबा ने तुम्हारी मदद की थी, इस बार तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा? मैं बचाऊंगा, ये लो। आ!
अरे सनी, तुम यहाँ? Thank God तुम टाइम पे आ गए। लेकिन सनी, तुम्हें तो rod ने बर्फ से जमा दिया था ना?
हाँ पतलू, rod ने मुझे जमा दिया था, लेकिन मैं किसी तरह वहां से बच आया।
अच्छा सनी, लेकिन तुम्हें कैसे पता चला कि rod यहाँ पे है?
पतलू, जब मैं उस बर्फ से आजाद हुआ तो मैं तुम्हारे घर आया था और मैंने यहाँ आके कुछ ऐसा देखा। अरे ये तो Motu Patlu हैं और उनके साथ सनी भी है, लेकिन सनी तो मैं हूं, फिर वो कौन है? कहीं वो rod तो नहीं है? चलो इनका पीछा करते हैं। पतलू, इस तरह मैं तुम लोगों का पीछा करते करते यहाँ तक आया हूँ।
सनी, क्या rod मर गया है?
नहीं मोटू, rod बस बेहोश हुआ है। अब चलो जल्दी से, इससे पहले कि rod जाग जाए, हमें यहाँ से निकलना होगा। इतनी जल्दी मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा बच्चों, खेल तो अभी शुरू हुआ है। इतनी जल्दी क्या है बच्चे, अभी तो खेल शुरू हुआ है।
पतलू मेरे दोस्त, rod तो होश में आ गया है, अब क्या होगा?
Motu Patlu, तुम दोनों भागो यहाँ से।
नहीं सनी, हम तुम्हें यहाँ अकेले छोड़ के नहीं जा सकते।
पतलू, मैंने कहा ना, तुम जाओ यहाँ से, मेरी फिक्र मत करो, बस तुम जाओ यहाँ से।
मोटू चलो जल्दी यहाँ से निकलते हैं।
Motu Patlu को तो मैं बाद में पकड़ लूंगा सनी, लेकिन अब तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा?
rod प्लीज मुझे और Motu Patlu को छोड़ दो, प्लीज हमें जाने दो, हमने तुम्हारा क्या बिगड़ा है?
नहीं सनी, मैंने किसी को नहीं छोड़ना। पहले भी मैंने बहुत बार तुमको छोड़ के बहुत बड़ी गलती की है, लेकिन इस बार मैं वो गलती नहीं करूंगा। मैं तुम सबको मार के ही दम लूंगा। मरने के लिए तैयार हो जाओ सनी। मैं 3 तक गिनूंगा सनी। 3, 2, 1, ये लो। ये कहते ही rod सनी पे हमला कर देता है, लेकिन अचानक वहां पे ग्रेनी आ जाती है और सनी को वहां से गायब करके अपने साथ ले जाती है। नहीं, ये कैसे हो सकता है? ग्रेनी को तो मैंने बर्फ से जमा दिया था, फिर वो यहाँ कैसे आ गई? हाँ चलो कोई नहीं, आखिर ये लोग कब तक मुझसे बचेंगे? इनको तो मैं पकड़ के ही रहूंगा। चलो मैं जाके इनको ढूंढता हूँ।
हाँ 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 पतलू मेरे दोस्त रुको जरा, मैं बहुत थक गया हूँ, प्लीज थोड़ा सा रुक जाओ।
नहीं यार मोटू, हम रुक नहीं सकते, हमें भागते रहना होगा, नहीं तो वो rod हमें पकड़ लेगा। चलो जल्दी।
लेकिन पतलू मेरे दोस्त अब मैं और नहीं भाग सकता, मेरे पैर बहुत दर्द कर रहे हैं, प्लीज थोड़ा सा आराम करते हैं ना, उसके बाद चलते हैं।
अच्छा ठीक है मोटू, लेकिन बस 5 मिनट, ओके? हम सिर्फ 5 मिनट ही आराम कर सकते हैं, उसके बाद हमें चलना होगा और किसी न किसी से मदद मांगनी होगी, तभी हम rod को मार पाएंगे।
हाँ पतलू मेरे दोस्त ठीक है। अरे पतलू मेरे दोस्त वो देखो ग्रेनी और उसके साथ सनी भी है।
अरे सनी मेरे दोस्त, thank God तुम बच गए, लेकिन तुम्हें किसने बचाया?
पतलू, rod मुझे मारने ही वाला था, लेकिन thanks to granny, granny ने टाइम पे आके मुझे बचा लिया।
ग्रेनी तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, तुमने सनी की जान बचाई। लेकिन ग्रेनी, rod ने तो तुम्हें भी बर्फ से जमा दिया था ना, फिर तुम कैसे बच गई?
हाँ पतलू, rod ने मुझे भी बर्फ से जमा दिया था, लेकिन जैसे ही मुझे rod ने बर्फ से जमा दिया था उसके बाद कुछ ऐसा हुआ, मुझे किसी भी तरह इस बर्फ से निकलना होगा, नहीं तो rod ने सबको मार देना है। अगर मुझे rod से लड़ना है तो मुझे इस बर्फ से निकलना होगा। चलो ग्रेनी चलो, मुझे किसी भी तरह यहाँ से निकलना होगा। चलो जोर लगाओ। हाँ।
पतलू, इसी तरह मैं उस बर्फ से आजाद हो गई।
Thank God granny, तुम आ गई, वरना वो rod हम सबको मार देता।
ग्रैनी, अब आगे क्या करना है? Motu Patlu, हमें rod को यहाँ बुलाना होगा।
लेकिन ग्रैनी, अगर rod यहाँ आ गया तो वो हम सबको मार देगा।
पतलू तुम डरो मत, rod की एक कमजोरी है, अगर तुम उसे सोने के बुलेट से मारोगे तो वो मर जाएगा, इसीलिए तुम जाओ और सोने की बुलेट लेके आओ। तब तक मैं rod को यहाँ बुलाती हूँ, लेकिन जल्दी आना क्योंकि rod बहुत ताकतवर है, मैं ज्यादा देर उसे रोक नहीं पाऊंगी।
अच्छा ठीक है ग्रैनी, मैं बस अभी आया।
rod आ जाओ, आ जाओ। rod कहाँ छुप के बैठे हो? आ जाओ जल्दी यहाँ आ जाओ, हम सब यहाँ पे हैं।
ग्रैनी, मोटू, सनी, तुमने मुझे यहाँ बुला के अपनी मौत को दावत दी है। अब मैंने तुम में से किसी को नहीं छोड़ना। ये लो।
मोटू और सनी भागो यहाँ से।
कहाँ जा रहे हो बच्चों? ये लो।
दोस्तों, आप लोगों ने सुना ना ग्रैनी ने क्या कहा? ग्रैनी ने कहा कि rod को मारने का सिर्फ एक ही तरीका है, हमें उसे सोने के बुलेट से फायर करके मारना होगा, तभी rod मरेगा। दोस्तों, मैं अपने घर के पास आ चुका हूँ और मुझे याद है मेरे पास एक पुरानी पिस्टोल है। उस पिस्टोल से मैंने पिछली बार मोटू को बचाया था और मैंने उससे बुलेटी मैरी को गोली मारी थी। चलो दोस्तों, वो पिस्टोल घर के अंदर ही पड़ा होगा, चलो उस पिस्टोल को ढूंढते हैं और जल्दी से चल के rod को मारते हैं। इससे पहले कि वो हमारे दोस्तों को मार दे, हमें जल्दी करनी होगी। चलो दोस्तों। दोस्तों, मुझे पिस्टोल मिल गया है। चलो दोस्तों, जल्दी से चलते हैं, इससे पहले कि देर हो जाए।
ग्रैनी, अब तुम्हें कौन बचाएगा? अब तुम्हें मरने से कोई नहीं बचा सकता।
मैं बचाऊंगा, ये लो।
आ! अरे नहीं, तुमने मुझे सोने की गोली मारी, तुम्हें यह राज कैसे पता चल गया?
आहा हा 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 हा, rod तुम्हें क्या लगता था तुम नहीं मरोगे? लेकिन rod याद रखना, हर बुरी चीज का अंत जरूर होता है।
नहीं नहीं नहीं।
आहा हा हा, अब ये rod किसी को तंग नहीं करेगा।
पतलू मेरे दोस्त, rod कहाँ है?
मोटू और सनी, rod को मैंने मार दिया है, अब वो हमें कभी तंग नहीं करेगा।
अरे वाह पतलू मेरे दोस्त।
चलो मोटू, सनी और ग्रैनी, चलो घर चलते हैं।
हाँ चलो।
rod बेटा, rod बेटा, तुम मुझे क्यों छोड़ के चले गए? मैंने तुम्हें कहा भी था वहाँ अकेले मत जाना, वो लोग बहुत ही ताकतवर है, लेकिन तुमने मेरी बात नहीं मानी। काश तुम अपने मम्मा को वहाँ साथ ले जाते तो मैं तुम्हारी हेल्प कर पाती। rod बेटा, तुम मुझे छोड़ के क्यों चले गए? लेकिन rod बेटा, तुम फिक्र ना करो, मैं तुम्हारा बदला जरूर लूंगी। Motu Patlu और ग्रैनी, rod तो मर चुका है, लेकिन rod की मम्मा अभी भी जिंदा है। मैं आऊंगी, मैं जरूर आऊंगी। आ हा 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 हा, आ हा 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 हा।
और आपको वीडियो कैसी लगी हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताओ। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो, और अगर बहुत ज्यादा अच्छी लगी है तो जल्दी से अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दो। और ऐसी और वीडियो देखने के लिए कर दो हमारे चैनल Funta kids को सब्सक्राइब और साथ में बेल वाला आइकन भी दबा देना। और हाँ दोस्तों, आपको नेक्स्ट वीडियो किस सीरीज में चाहिए नीचे कमेंट करके जरूर बताना, ताकि हम वो सीरीज आपके लिए लेके आ जाएं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आप लोगों से जल्दी एक न्यू सीरीज के साथ। तब तक के लिए अपने ख्याल रखें। टाटा, अलविदा यार, बाय बाय।